दुनिया में हर वेक्ती अपने योगिता के अनुसार चमकता है, इक्छा के अनुसार नहीं उम्रे बिना रुके सफर कर रही है और हम ख्वाइस लेकर वहीं खरे है क्यों? देखो समय अपनी रप्तार में है, अगर तुम रुके तो बहुत पीछे रह जाओगे इसलिए धीरे ही सही लेकिन चलते रहो, जल्द आएगा वह दिन जब काम्याबी तेरी है और खुसी तेरी माबाब की होगी अपने सपनों को सकार करने के लिए इतनी सिद्ध से मेहनत करो कि जो आज आपके सपनों पर हस रहे हैं वही लोग आपके लिए ताल्या बजाएं, विनर वही होता है, जो बार बार हारने के बाद भी एक बार और परियास करता है मुसीबत आही गई है तो डरने से क्या होगा, जीने के तरीके ढुंडो, परने से क्या होगा आज हारे हो, कल जीतोगे, इस उम्मीद पर अपना हर कदम आगे रखो, याद रखना जो व्यक्ति लगातार मेहनत नहीं करता, वो कितना भी मेहनत कर ले, उसे काम्यावी नहीं मिलती, अलार्म बंद करके सोने वाले नहीं, नींद भुला कर उठने वाले वनो, अगर आप गर्स के बिना जिंदगी में कुछ नहीं मिलता, अरे यहां सांस लेने के लिए भी पहले सांस छोड़ना पड़ता है, आपकी मेहनत ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के तो यहां लाखो इनसान है, आज आपके जीवन में कितनी मुश्किले हैं, इसे कोई फर्क नहीं प चाने के लिए, रोने से इनसान कमजोर बनता है, यह बात गलत है, बलकि रो रो का टूटा हुआ इनसान ही सबसे मजबूत बनता है, अरे मिल सके जो असानी से उसकी ख्वाइस किसे है, जिद तो उसकी है जो मुकदर में लिखा ही नहीं है, जै हिंद, जै भारत